Bihar board के मैट्रिक बोर्ड परीक्षा की सामाजिक विज्ञान का पेपर जो रद्द हुआ था और कुछ जगहों पे अंग्रेजी के भी परीक्षाएं नहीं हो पाई थी, तो इन दोनों परीक्षा की तैयारी पूर्ण करके बिहार बोर्ड की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और कल आपके सामाजिक विज्ञान की परीक्षा होगी। एग्जाम सेंटर पे आपको किन किन बातों को ध्यान रखना है इसके बारे में बिल्कुल विस्तार से जानकारी दिया गया है। मैट्रिक परीक्षा रद्द हुई सामाजिक विज्ञान विषय की पुनर्परीक्षा कल। सीवान के तीन केंद्रों पर अंग्रेजी की परीक्षा नौ को। आगे विशेष जानकारी दिया जा रहा है कि मैट्रिक की वार्षिक परीक्षा 2021 में रद्द हुई सामाजिक विज्ञान विषय की पुनर्परीक्षा सोमवार को होगी। परीक्षा पहली पाली में सुबह नौ तीस बजे से शुरू होगी। परीक्षा के लिए सभी जिलों में कॉपी, ओएमआर सीट, वीक्षक का घोषणा पत्र, रोल शीट, डिस्मैच मेमो इत्यादि भेजा जा चुका है। पर लीक होने के बाद सामाजिक विज्ञान की परीक्षा रद्द करनी पड़ी थी। इसके बाद पुनर्परीक्षा 8 March को निर्धारित हुई थी। सिवान के महाराजगंज अनुमंडल में तीन परीक्षा केंद्रों पर अंग्रेजी की परीक्षा नहीं हो पाई थी। बैंक के लॉकर नहीं खुलने के कारण प्रश्न पत्र नहीं बट पाया था। उन तीन केंद्रों पर शामिल छात्रों की परीक्षा 9 March को होगी। इन तीन केंद्रों पर अंग्रेजी की परीक्षा भी पहली पाली में आयोजित होगी। इसके लिए भी कॉपी, ओएमआर सीट सहित अन्य सामग्री सभी जिला को भेज दी गई है। और आगे यहाँ पे लिखा गया मूल्यांकन नहीं होगा। सामाजिक विज्ञान की परीक्षा के दिन 8 March को इंटर परीक्षा की कॉपियों का मूल्यांकन नहीं होगा। बिहार बोर्ड ने निर्देश दिया है कि मूल्यांकन का काम उस दिन नहीं किया जाएगा। मूल्यांकन केंद्रों पर भी परीक्षा होनी है। इसकी जानकारी सभी शिक्षकों और कंप्यूटर पर अंक एंट्री कर रहे लोगों को दे दी गई है। बिहार बोर्ड ने सभी केंद्र अधीक्षकों को कहा है कि डाटा युक्त सामग्री में कॉपी, ओएमआर सीट, उपस्थिति पत्रक ए एवं बी अनुपस्थिति पत्रक समिति द्वारा सीधे आपूर्ति कराई जा रही है। सभी केंद्रों पर सारी सामग्री सही सही मिल गई है, इसकी जांच स्वस्थ कर ले। जिन केंद्रों पर किसी छात्र या छात्रा का डाटा युक्त कॉपी ओएमआर सीट उपलब्ध नहीं है उसे डाटा रहित कॉपी ओएमआर सीट दी जाएगी। कि कुल मिलाकर जो आपको समझना है तो जितने भी छात्रों के प्रथम पाली में परीक्षा था सामाजिक विज्ञान को, सभी प्रथम पाली के सामाजिक विज्ञान की परीक्षा रद्द हो चुका था, तो वो परीक्षा आपके कल फर्स्ट सीटिंग में जहां आपका उस दिन सेंटर था उसी सेंटर पे आपका एग्जाम होगा उसी एडमिट कार्ड के अनुसार, और वही वही वीक्षक आपको सेंटर पर मिलेंगे जो उस दिन तैनात थे। 9 March के दिन इंग्लिश का परीक्षा होगा, बट इंग्लिश का सभी छात्रों का परीक्षा नहीं है। सिवान के महाराजगंज अनुमंडल के तीन परीक्षा केंद्र पर अंग्रेजी का प्रश्न पत्र नहीं बटा था, तो उसी तीन केंद्र पर ही परीक्षा होगा। अर्थात कि सामाजिक विज्ञान का परीक्षा सभी प्रथम सीटिंग के छात्रों को देना है, लेकिन अंग्रेजी का परीक्षा सिर्फ सिवान के महाराजगंज अनुमंडल के तीन परीक्षा केंद्रों पर जिनकी परीक्षा नहीं हुई थी उन्हीं छात्रों को देना है। परीक्षा संबंधित पीछे वाले जितने नियम थे कि आपको 10 मिनट 20 मिनट पहले सेंटर पे पहुंचना है, वो सभी लागू रहेगा। जैसे जैसे पहले आपको चेकिंग हुआ था, मास्क लगाकर जाना है, पेन अपना एडमिट कार्ड लेकर जाना है, उसी तरह बिल्कुल वही नियम लागू रहेगा। और जो आपको क्वेश्चन पेपर, ओएमआर सीट और पुस्तिका दिया जाएगा, तो ओएमआर सीट और उत्तर पुस्तिका पर आपका photo, roll number, roll code छपा रहेगा। यदि नहीं रहता है तो आपको देकर वीक्षक को लौटाकर नया ले लेना है। समझिए पूरा जो है पिछले वाला जो नियम था, पिछले जो आप एग्जाम दे चुके हैं वैसे ही नियम लागू रहेगा। एग्जाम सेंटर पे समय से थोड़ा सा पहले पहुंच जाना है और पीछे जैसे आप परीक्षा दिए थे, आप एक बार परीक्षा दे चुके हैं, उसी तरह किसी भी नर्वस मूड में आपको नहीं रहना, बिल्कुल रिलैक्स होकर पॉजिटिव थिंकिंग के साथ एग्जाम देना है। आप सभी का एग्जाम बिल्कुल अच्छा बीते, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।